जय हिंद फ्रेंड्स। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pm yashasvi scholarship जो आप लोगों के नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर आवेदन होने शुरू हो चुके हैं। तो उसमें कुछ बात छात्रों के no scheme available problem आ रही है, यानी कि जब वो Registration करके लॉगिन करके बगैर डिटेल्स भर के जब वो Registration कर लेते हैं, इसके बाद वहाँ पर जब जाते हैं तो वहाँ पर आपको नो स्कीम देखने को मिलती है। क्या दिखती है? No scheme available. क्या दिखता है? No scheme available. तो उसी का सोल्यूशन आज किस वीडियो में हम लेकर आए हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही pm yashasvi scholarship से रिलेटेड जानकारी के लिए, या फिर आप कोई भी स्कॉलरशिप भर रहे हैं एनएसपी में, जैसे नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ सभी की भरी जाती हैं, बीए बीएससी सभी जितनी भी स्कॉलरशिप होती हैं सभी को इसी से भरा जाता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कैसे आप लोगों को उसका समाधान मिलेगा, वो आज की इस वीडियो में हम बताएंगे। तो उसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा ए टू जेड, जो आप लोग अक्सर गलतियां कर रहे हैं जिसके कारण आप लोगों को जो है ये दिक्कत आ रही है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको Registration कर लेना है। तो Registration करने के लिए आपको न्यू Registration पर क्लिक करना होगा और यहाँ से आप लोग Registration कर सकते हैं। अगर आपके Registration में कोई गलती हो जाती है तो उसको भी आप लोग सुधार सकते हैं। तो यहाँ से आप लोग Registration कर सकते हैं। यहाँ पे कंटिन्यू करके इस पर क्लिक करके दोनों मोड भर के कंटिन्यू करके आप लोग अपना Registration कर सकते हैं। जब Registration हो जाएगा तो उसके बाद आपको क्या करना होगा, उसके बाद यहाँ पर आएंगे आप फ्रेश एप्लीकेशन पर आएंगे। कहाँ पर आएंगे? फ्रेश एप्लीकेशन पर आएंगे। यहाँ पर आपको लॉगिन पेज मिलेगा। क्या मिलेगा? लॉगिन पेज आपको यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन आईडी पासवर्ड डाल के अपना लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद जब आप लोग Registration पर जाते हैं, कहाँ जाते हैं? जब आप लोग Registration पर जाते हैं तो वहाँ पर जो आप लोग अक्सर गलतियाँ कर रहे हैं वो गलतियाँ हम आपको बताएंगे। तो गलती नंबर एक, जब आप लोग लॉगिन कर लेंगे इसके बाद आपको डिटेल्स भरनी होंगी। तो गलती नंबर एक, आपको नाम में बिल्कुल कोई भी गड़बड़ी नहीं करनी है। क्या नहीं गड़बड़ी करनी है? अगर एक भी अक्षर का स्पेस हो जाता है, जैसे मान लीजिए आप ट्वेल्थ का भर रहे हैं तो टेंथ की मार्कशीट में इलेवंथ का भर रहे हैं, इलेवंथ में पीएमएसएसबी भरी जाती है, तो टेंथ में जो आपकी मार्कशीट में नंबर लिखा हुआ है, क्या है? मार्कशीट में जो आपका नाम लिखा हुआ है वही आपको बिल्कुल वहाँ पर लिखना है। सबसे पहली नाम को आपको कोई भी गलती नहीं करनी है, क्योंकि बिहार बोर्ड में भी स्कॉलरशिप में यही प्रॉब्लम आई थी, जिसके कारण बच्चों के जो थे उसमें उनका फॉर्म नहीं भर पाया था। तो इतना आप नाम में कोई गड़बड़ी नहीं करेंगे। इसके बाद जब आप लोग यूनिवर्सिटी या स्कूल का नेम चूज़ करते हैं तो वहाँ पर आप लोग शॉर्ट फॉर्म में चूज़ करते हैं। तो आपको शॉर्ट फॉर्म में नहीं करना है। जैसे वहाँ पर आता है प्रीवियस ईयर बोर्ड, तो यहाँ पर प्रीवियस ईयर का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए आप क्लास इलेवेंथ में पढ़ रहे हैं और आपने इलेवेंथ में फॉर्म आपको पीएमएसएसबी में भरना है, तो आपको वहाँ पर प्रीवियस ईयर का भरना पड़ेगा, यानी कि टेंथ का कॉलेज कौन सा। मान लीजिए आपने कॉलेज चेंज कर दिया है तो आपको वही कॉलेज का नाम लिखना है। किस कॉलेज का नाम लिखना है? जिस कॉलेज में आप टेंथ में पढ़े थे वही कॉलेज वहाँ पर आपको चूज़ करना है। इतना आप लोग ध्यान रखेंगे। और डेट ऑफ बर्थ क्या, डेट ऑफ बर्थ भी आप लोग ध्यान रखेंगे कि डेट ऑफ बर्थ भी आपको सही भरनी है। इसके बाद जैसे मान लीजिए जैसे कुछ स्टेट होते हैं, जैसे बिहार है, असम है, उसमें रोल कोड चलता है। क्या चलता है? रोल कोड और रोल नंबर दो चीज़ें चलती हैं। जैसे राजस्थान में भी रोल कोड चलता है, तो वहाँ पर क्या चलती हैं? दो चीज़ें चलती हैं। क्या क्या चलता है? रोल कोड और रोल नंबर चलता है। तो वहाँ पर आता है कि रोल नंबर डालिए, तो वहाँ पर आपको रोल नंबर नहीं डालना है। क्या करना है? रोल नंबर के साथ आपको रोल कोड भी डालना है। क्या करना है? रोल कोड भी डालना है। कैसे डालेंगे? सबसे पहले आपको रोल कोड डालना होगा, स्लैश लगाएंगे, इसके बाद रोल नंबर डालेंगे। क्या करेंगे? रोल नंबर डालेंगे। और कुछ स्टेट में स्लैश नहीं लगेगा तो उसमें आपको स्लैश नहीं लगाना है, इतना ध्यान रखेंगे। इसके बाद और आपको सारी डिटेल सही से चेक कर लेनी है, आपने बिल्कुल सही चूज़ किया है। जैसे B S E B Bihar board में बी एस ई बी नहीं आपको चूज़ करना है। क्या करना है? बोर्ड बिहार बोर्ड एग्जामिनेशन आपको चूज़ करना है। क्या करना है? बिहार बोर्ड एग्जामिनेशन आपको एग्जामिनेशन बोर्ड चूज़ करना है। आपको शॉर्ट फॉर्म में नहीं चूज़ करना है। शॉर्ट फॉर्म में करने पर आपका जो है no scheme available problem आएगी, ये ध्यान रखेंगे। क्या आएगी? No scheme available problem आएगी। तो पीएम यशस्वी में आप लोग जो छात्र भर रहे हैं तो उनके आवेदन की अभी तिथि है इकतीस दिसंबर तक। जल्दी जल्दी आप लोग भर लीजिए जिनके भी स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भर पाया है। ये स्कॉलरशिप में जो आप लोगों के चांस है आने के वो सबसे बहुत कम है, क्योंकि पहले ये स्कॉलरशिप भी रद्द कर दी गई थी, यानी कि इसका एग्ज़ाम नहीं हुआ था। अब इसमें no scheme available problem भी आ रही है, तो आप लोग ये और करके देख लीजिए, क्योंकि आप लोगों के बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि sir no scheme available problem आ रही है। तो ये भी आप लोग एक बार इस जो जानकारी दी गई एक बार बिल्कुल सही सही भर के आप लोग इसको भी चेक कर लीजिए। जैसी मेरिट लिस्ट आती है तो हम आपके साथ मेरिट लिस्ट साझा करेंगे कि किस आधार पर मेरिट लिस्ट बनेगी। तो मेरिट लिस्ट में जिसके परसेंटेज ज़्यादा है उसके आधार पर ही स्कॉलरशिप दी जाएगी। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा, ये वीडियो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा जिससे वो भी PM yashasvi scholarship में फॉर्म भर सकें। अगर आपका पीएम में नहीं भरता है तो आप एनएसपी में ज़रूर अप्लाई करिएगा, यानी कि इसके अलावा भी और भी स्कीम होती है एनएसपी में, तो उनमें आप लोग ज़रूर अप्लाई करिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और जानकारी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।